दोस्तों, इलेक्ट्रिक overhead crane में आपको बहुत सा टाइप का फॉल्ट देखने के लिए मिल जाएगा। जो इलेक्ट्रिक overhead crane में क्रेन ऑपरेटर रहता है वो आपको बोल रहा है कि क्रेन ऑन नहीं हो रहा है, अभी आप क्या-क्या चेक कीजिएगा। और जब जब क्रेन चलता है कभी-कभी क्रेन आपका ट्रिप हो जाता है। आज मैं आप लोगों को जिस तरह से मैं इस फॉल्ट के बारे में बताऊंगा, इस फॉल्ट को बहुत आसान तरीके से आप ठीक कर सकते हैं और बहुत जल्दी। जिस तरह से दोस्तों मैं आप लोगों के साथ अपना जो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है वो शेयर करूंगा और स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। जब आप प्रैक्टिकल में काम कीजिएगा तो देखिएगा सेम टू सेम मैच हो जाएगा और काम करने में आपको काफ़ी हेल्प मिलेगा। तो जब आपको ड्राइवर बोलेगा कि क्रेन ऑन नहीं हो रहा है, उस टाइम आप क्या-क्या चेक कीजिएगा। इसमें पहला जो चेकिंग आता है वो आता है जो आपका कंट्रोल ट्रांसफार्मर लगा हुआ है, ट्रांसफार्मर का प्राइमरी साइड में आपका 415 वोल्ट आ रहा है या नहीं आ रहा है। इस जगह में दोस्तों आपको मल्टीमीटर से चेक नहीं करना है। इस जगह में जो आपका 100 वाट का सीरीज लैंप से चेक होता है उसी तरह से चेक करना है। जो हम लोग 415 वोल्ट का बल्ब होल्डर बनाते हैं, इसमें किस तरह से कनेक्शन करते हैं, इसमें दो गो आपका बल्ब रहता है, ये बल्ब आपका 100 वाट का रहता है दोनों, और इसको हम लोग सीरीज कनेक्शन करते हैं। बल्ब का जो ये दो गो लीड है, ये दोनों लीड में हम लोग फेज सप्लाई देते हैं। अगर दोनों बल्ब जल रहा है तो आपका सीरीज लैम्प सही है। तो ये जो आपका ट्रांसफार्मर का प्राइमरी साइड में दो गो फेज आ रहा है, प्राइमरी साइड में आपको पहले चेक करना है कि दोनों फेज ठीक से आ रहा है या नहीं आ रहा है। अगर इस जगह में आपका दोनों फेज सप्लाई आ रहा है, इसके बाद आपको क्या चेक करना है कि ट्रांसफार्मर का सेकेंडरी साइड से 110 वोल्ट ठीक से आउट हो रहा है या नहीं हो रहा है। इस जगह पे भी अगर आप बल्ब होल्डर से चेक कीजिएगा, ये डबल वाला बल्ब होल्डर से, तो आपका जलना चाहिए। अगर बल्ब होल्डर जल रहा है तब आपको समझ जाना है कि ये जो कंट्रोल ट्रांसफार्मर है 2.0 केवीए का, ये ट्रांसफार्मर में आपका कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, दूसरा फॉल्ट है। जब स्टेप बाय स्टेप चेक कीजिएगा तभी आपको बहुत जल्दी फॉल्ट मिल जाएगा। जब आप अपने हाथ से प्रैक्टिकल में एक बार चेक कर लीजिएगा तो लाइफ टाइम आपके साथ में रहेगा, कभी भी आपके अंदर में कुछ डाउट नहीं रहेगा। और मैं वीडियो बना के समझा रहा हूँ, इसीलिए हम थोड़ा धीरे धीरे अच्छा तरीका से आपको समझा रहा हूँ। जब आप प्रैक्टिकल में काम कीजिएगा तो देखिएगा बहुत स्पीड में काम करना पड़ता है। तो प्राइमरी साइड में आप बाल फोल्डर से देख लिए कि बाल फोल्डर जल रहा है या नहीं जल रहा है। अगर प्राइमरी साइड में बाल फोल्डर नहीं जल रहा है तो उसी टाइम आपको समझ जाना है कि Protective Panel में जो हमारा दो गो, एक बी फ़ेज़ और वाई फ़ेज़, ये दोनों फ़ेज़ में से कोई एक फ़ेज़ का वायर कट गया है, इसीलिए प्राइमरी साइड में आपका बाल फोल्डर नहीं जल रहा है। जब आप प्रैक्टिकल में काम कीजिएगा तो जो आपका Protective Panel में कंट्रोल वायर रहेगा, जितना सारा वायर है इसको आपको अच्छा से टाइट करके रखना है। ज़्यादातर इलेक्ट्रिक overhead crane में लूज कॉन्टैक्ट का फॉल्ट बहुत ज़्यादा मिलता है। जैसे मैं इस जगह में आपको दोनों फेज के बारे में बता रहा हूँ, ये दोनों फेज जो Protective Panel में केबल के साथ टाइट किया हुआ है, इस जगह पे भी लूज होता है, या जो आपका कनेक्टर लगा हुआ है इस जगह पे भी लूज हो सकता है। ये कन्फर्म नहीं है कि हंड्रेड परसेंट लूज मिलेगा ही, इसीलिए जब तक आप बाल फोल्डर से चेक नहीं कीजिएगा तब तक आपका कन्फर्म नहीं होगा। और ट्रांसफार्मर का सेकेंडरी साइड में अगर आपका बाल फोल्डर जल रहा है तो इसके बाद आपको आगे चेक करना है। किस तरह से चेक करना है कि ये जो हमारा न्यूट्रल है, ये न्यूट्रल हमारा ठीक से आ रहा है या नहीं आ रहा है। किस तरह से जो आपका ये Line Contactor है, इसका जो ए टू पॉइंट है, इस जगह में एगो बाल फोल्डर का लीड लगाना है। और जहाँ पे आपका 110 वोल्ट सप्लाई है, मतलब ये एनओ पॉइंट पे भी 110 वोल्ट सप्लाई है, तो ए टू से ये एनओ में जब आप बाल फोल्डर से चेक कीजिएगा तो आपका बाल फोल्डर जलना चाहिए। उसी को देख के आपको कन्फर्म क्या होगा कि ये जो Line Contactor है इसका ए वन में हमारा क्यों सप्लाई नहीं आ रहा है जब हम ये ऑन वाला पुश बटन दबा रहे हैं। अब बात आ जाता है दोस्तों इसका इंटरलॉकिंग का, किस तरह से इंटरलॉक आपको स्टेप बाय स्टेप चेक करना है। तो पहले आपको देख लेना है कि जो ऑफ वाला पुश बटन है यह हमारा ठीक से एनसी बना हुआ है या नहीं है, और जो पैनल में लॉक रहता है ये पैनल का लॉक हमारा एनसी बना हुआ है या नहीं है। जब आप ये ऑन वाला पुश बटन दबाइएगा तब क्या होगा, ये Line Contactor ऑन होना चाहिए। जब पुश बटन को दबा रहे हैं इसका मतलब है कि ए वन तक आपका फेज सप्लाई ठीक से नहीं आ रहा है। तो एक आप चेक कर लिए ट्रांसफार्मर, दूसरा हो गया आपका पैनल लॉक, तीसरा हो गया आपका ऑफ वाला पुश बटन। इसके बाद ये ऑन वाला पुश बटन भी आपको अच्छा से चेक करना है। कभी-कभी क्या होता है, जो आपका एनओ वाला पुश बटन है ये भी आपका ठीक से एनसी नहीं बन पाता है, इसके वजह से आपका Line Contactor ऑन नहीं होता है। अगर ये सारा चीज़ इस जगह में आपका सही है तो इसके बाद आ जाता है Main hoist, auxiliary hoist, cross travel, long travel, ये जो चार गो मास्टर कंट्रोलर है, ये चारों मास्टर कंट्रोलर का जो किट है ये आपको अच्छा से चेक करना है। अगर ये चारों मास्टर कंट्रोलर में से कोई भी एक मास्टर कंट्रोलर के अंदर में जो आपका एनसी किट है ये एनओ बना हुआ रहेगा तो किसी भी हाल में आपका Line Contactor ON नहीं होगा। अभी ये मास्टर कंट्रोलर भी आपका सही है। अभी ये जो आपका क्रेन है 50 बाय 15 टन, ये है आपका 2023 का, ठीक है। लेकिन इससे पहले जितना भी आपका फेडोल कंपनी का क्रेन आया है इसमें आपको दो गो ग्रेविटी लिमिट देखने के लिए मिलेगा, जिसको हम लोग वेट लिमिट भी बोलते हैं या काउंटर वेट लिमिट भी बोलते हैं। जो नाम से आप जानते हैं तीनों को मिला के सेम एक ही चीज़ है। कोई जगह में आपका ग्रेविटी लिमिट, कोई जगह में वेट लिमिट, कोई जगह में काउंटर वेट लिमिट स्विच भी बोलता है। तो इसका इंटरलॉक किस तरह से दिया जाता है ना, इसका एनसी पॉइंट से दिया जाता है लिमिट स्विच का। एक आपका जो एक्जुलरी हॉस्ट है और एक आपका मेन हॉस्ट है। पहले मेन हॉस्ट से इंटरलॉक दिया हुआ रहता है, इसके बाद एक्जुलरी हॉस्ट से दिया हुआ रहता है। जब तक आपका ग्रेविटी लिमिट स्विच एनसी बना रहेगा तब आपका ये Line Contactor ON होगा। अगर कोई कारण से ये जो एक्जुलरी हॉस्ट और मेन हॉस्ट का ग्रेविटी लिमिट स्विच इस जगह में एनओ बन जाएगा तो किसी भी हाल में आपका Line Contactor ON नहीं होगा। और 2023 में फ्राइडोल कंपनी का क्रेन में अगर आप काम कर रहे हैं Protective Panel में तो ग्रेविटी लिमिट का इंटरलॉक इस जगह में आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। और 2023 से पहले अगर दूसरा जो कंपनी का क्रेन है, जैसे इलाइट क्रेन हो गया, एवोन क्रेन हो गया या साइको कंपनी का क्रेन हो गया, ये बाकी जितना सारा कंपनी का क्रेन है ये सब में आपको देखने के लिए मिलेगा कि ग्रेविटी लिमिट स्विच के साथ आपका इंटरलॉक दिया हुआ है। लेकिन जब आप डब्ल्यू एम आई के क्रेन में काम कीजिएगा तो आपको ये ग्रेविटी लिमिट के स्विच के साथ ये इंटरलॉक देखने के लिए नहीं मिलेगा। इस वीडियो को अगर आप पॉइंट टू पॉइंट सुने हैं तो कभी भी आपके अंदर में कुछ डाउट नहीं रहेगा, और छोड़ छोड़ के अगर आप देखे हैं तो आपके अंदर में हमेशा डाउट बना हुआ रहेगा। दो नंबर पॉइंट में दोस्तों आ जाता है कि ये जो आपका Line Contactor है तो ड्राइवर आपको क्या बोल रहा है, मतलब जो क्रेन ऑपरेटर है कि जो आपका डबल गार्डर का इलेक्ट्रिक overhead crane है तो ड्राइवर तो आपको सिंपल तरीका से बोलेगा कि क्रेन हमारा कभी कभी ट्रिप हो जा रहा है। उस टाइम आपको क्या चेक करना है कि जो आपका डीएसएल में करंट कलेक्टर है ये हमारा ठीक से कनेक्ट हो रहा है या नहीं हो रहा है। एकदम प्रैक्टिकल में एक बार अगर आप चेक कर लीजिएगा, तुरंत आपको दो मिनट के अंदर में फॉल्ट पता चल जाएगा। दोस्तों, जैसे मैं वीडियो बना के हर पॉइंट के बारे में आप लोगों को समझाता हूँ, लेकिन वीडियो में क्या होता है, बहुत लंबा चौड़ा वीडियो तो बना नहीं सकता हूँ, लेकिन मैं जो ऑनलाइन क्लास स्टार्ट किया हूँ, ऑनलाइन क्लास में जब तक आपको समझ में नहीं आता है, नौ बजे से लेके रात बारह बजे तक अगर इलेक्ट्रिक overhead crane के बारे में समझा रहा हूँ या स्टार डेल्टा के बारे में समझा रहा हूँ या वीसीपी के बारे में समझा रहा हूँ, जब तक आपका क्लीन समझ में नहीं आता है तब तक मैं आपको समझा सकता हूँ। इसीलिए हमने ऑनलाइन क्लास स्टार्ट किए हैं।
फेसबुक, टेलीग्राम, व्हाट्सएप, इलेक्ट्रिकल का ग्रुप जितना सारा है सबका लिंक यूट्यूब चैनल का अबाउट में आपको मिल जाएगा। और फिर भी अगर कुछ डाउट है तो आप मेरा व्हाट्सएप में मैसेज कर सकते हैं हर रोज। आज के वीडियो के लिए इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।